स्वागत है दोस्तों आप सभी का संकल्प के YouTube channel Edu Sankalp पे। मैं कुणाल बांसल एक बार फिर हाजिर हूं एक और वीडियो के साथ। तो दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे परसेंटेज सीरीज में हमारा सेकंड लेक्चर, और ये कॉन्सेप्ट की सीरीज पूरी चल रही है जी, जिसमें हम हर एक चैप्टर के कॉन्सेप्ट पे फोकस कर रहे हैं, बेसिक चीजों से स्टार्ट कर रहे हैं और एक्सपर्ट लेवल की तरफ हम बढ़ रहे हैं जी। ठीक है जी, तो उस सीरीज में आज हमारा सेकंड लेक्चर होगा दोस्तों। और आज का जो लेक्चर है बहुत छोटा सा एक पार्ट मैं डिस्कस करूंगा परसेंटेज चैप्टर में से, पर बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होगा, और वो पार्ट है चेंज इन परसेंटेज, या जिसे हम इंक्रीज और डिक्रीज इन परसेंटेज भी बोल सकते हैं। बहुत छोटी सी चीज है बट बहुत इंपॉर्टेंट है जी। ये डेटा इंटरप्रिटेशन में इसकी इंप्लीमेंटेशन बहुत ज्यादा देखने को मिलती है जी हमें। तो आइए देखते हैं क्या है चेंज इन परसेंटेज। ठीक है जी, या इसको हम एक और नाम से भी जान सकते हैं विच इज इंक्रीज और डिक्रीज इन परसेंटेज, इंक्रीज और डिक्रीज इन परसेंटेज। ठीक है जी दोस्तों, अब ये है क्या चीज, तो इसके मीनिंग को समझते हैं। रूटीन लाइफ में हम जब भी बात करते हैं कोई किसी चीज का प्राइस इंक्रीज हो गया, डिक्रीज हो गया, किसी चीज की वैल्यू बढ़ गई या कम हो गई, तो वो जो चेंज इन प्राइस है या चेंज इन वैल्यू जो है, जब हमें उसे परसेंटेज टर्म्स में एक्सप्रेस करना है, उसे हम बोलते हैं जी percentage change. ठीक है जी, मान लीजिए हम बोलते हैं कि पेट्रोल का प्राइस, लेट्स से अगर हम बात करें कि पेट्रोल का प्राइस मान लीजिए आज पचास रुपए लीटर है जी, ठीक है जी, फिफ्टी रुपीज पर लीटर है। कल को वो प्राइस मान लीजिए सिक्सटी रुपीज पर लीटर हो जाता है। आज उसका प्राइस पचास रुपए लीटर है, कल को वही प्राइस साठ रुपए लीटर हो जाता है। तो हम देख रहे हैं जी दोनों प्राइस में कितना चेंज आया, दस रुपए का चेंज आया। चेंज कितना आया दोस्तों, दस रुपए का चेंज आया। अब ये जो दस रुपए है ये रुपीस की फॉर्म में है, ये वैल्यू की फॉर्म में भी वैल्यू में कितना चेंज आया। अब अगर इसी वैल्यू को, इसी दस रुपए को मैं परसेंटेज टर्म्स में डिफाइन करना चाहूं कि परसेंटेज के अकॉर्डिंग ये चेंज कितना हुआ, तो वो हमें कैसे निकालना है वो आज के कॉन्सेप्ट में हम सीखेंगे। तो अगर मैं यहां से बताऊं, यहाँ ये चेंज होगा दोस्तों बीस परसेंट होगा। परसेंटेज टर्म्स में अगर मैं ये देखूंगा कि पेट्रोल का प्राइस पचास रुपए से बढ़ के साठ रुपए हुआ, तो परसेंटेज टर्म्स में ये चेंज बीस परसेंट के बराबर है, पर वैल्यू के टर्म्स में ये चेंज कितना होगा, दस रुपए। अब ये बीस परसेंट कैसे निकलेगा, उसके लिए दोस्तों ये फॉर्मूला है जी परसेंटेज चेंज निकालने का फॉर्मूला। और वो परसेंटेज चेंज निकालने का फॉर्मूला क्या है दोस्तों, final value minus initial value upon initial value into hundred. ठीक है जी, अब ये जो फाइनल माइनस इनिशियल, यहाँ पे ये समझना जरूरी है कि फाइनल वैल्यू क्या होती है और इनिशियल वैल्यू। सबसे पहले जो ऊपर फाइनल वैल्यू होती है दोस्तों, फाइनल वैल्यू का मतलब वो वैल्यू जो चेंज होने के बाद आई। फाइनल वैल्यू कौन सी वैल्यू मानी जाती है जी? जो वैल्यू आफ्टर चेंज, चेंज होने के बाद आई, ठीक है जी। जैसे कि हमने ऊपर एग्जांपल में पेट्रोल वाले में देखा पचास रुपए से बढ़ के साठ हुआ, मतलब उस केस में जो सिक्सटी होगी वो फाइनल वैल्यू मानी जाएगी क्योंकि वो चेंज होने के बाद आई, ठीक है। और जो दोस्तों इनिशियल, इनिशियल होता है स्टार्ट, ठीक है जी, शुरुआत। तो जो इनिशियल वैल्यू होगी वो होगी जो शुरुआत में थी वैल्यू, मतलब बिफोर चेंज, चेंज होने से पहले जो वैल्यू थी वो इनिशियल वैल्यू होती है, ठीक है जी। तो ये हमें ध्यान में रखना है। अब फॉर्मूला के अकॉर्डिंग हमेशा यहाँ पे डिफरेंस ही देखना दोनों वैल्यूज के बीच में, पुरानी वैल्यू और चेंज होने के बाद जो वैल्यू है दोस्तों उसके बीच का हमें हमेशा डिफरेंस ही देखना है। तो यहाँ पे तो हमेशा डिफरेंस आएगा और नीचे हमेशा क्या आएगी दोस्तों, इनिशियल वैल्यू। इनिशियल मतलब हम कंपेयर जो परसेंटेज फॉर्मूला के अकॉर्डिंग, अगर आपको याद हो पिछली वीडियो में मैंने बताया था कि परसेंटेज निकालने के वक्त जो बेस वैल्यू होती है हम हमेशा वो लेंगे जिसमें से हमें परसेंटेज कैलकुलेट करनी है। तो हम जो percentage change अब यहाँ पे देखेंगे कितना चेंज हुआ वो हम किसमें से देखेंगे, इनिशियल वैल्यू में से, मतलब पुरानी वैल्यू में से। तो हमेशा नीचे कौन सी वैल्यू आएगी दोस्तों, इनिशियल वैल्यू ही आएगी। तो ये हमारा फॉर्मूला बनता है percentage change का। अब आइए एग्जाम्पल के साथ इसको कैलकुलेट करने की हम कोशिश करते हैं कि कैसे होती है जी, ठीक है। लो मान लेते हैं जी किसी चीज का करंट प्राइस, एज्यूम करके चलते हैं किसी चीज का करंट प्राइस पांच हजार रुपए है जी, और एक साल बाद, एक साल बाद उसी चीज का प्राइस बढ़ के छह हजार हो गया जी। लेट्स से आज कितना प्राइस है पांच हजार, और एक साल बाद कितना होगा दोस्तों छह हजार। हमें percentage change निकालना है जी, ठीक है जी। तो percentage change निकालने के फॉर्मूला के मुताबिक हमें ऊपर कौन सी वैल्यू लेनी है, दोनों का डिफरेंस। इन दोनों का डिफरेंस कितना है दोस्तों, हजार। तो डिफरेंस आएगा हजार अपॉन इनिशियल वैल्यू, इनिशियल यानी कि चेंज होने से पहले। अब देखो दोस्तों पांच हजार आज की वैल्यू है, इसमें चेंज होने के बाद ये वैल्यू छह हजार बनेगी। तो जो इनिशियल वैल्यू हुई वो कितनी हुई दोस्तों, पांच हजार हुई, इंटू हंड्रेड करना पड़ेगा। तो ये कैलकुलेट होके कितना हो जाएगा दोस्तों हमारे लिए ट्वेंटी परसेंट। अब पांच से छह हुई, बढ़ रही है जी, तो आंसर क्या होगा हमारा ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज, ठीक है जी।
कितनी वैल्यू बढ़ गई परसेंटेज टर्म्स में? 20%। ठीक है जी, अगर तो वैल्यू टर्म्स में देख रहा हूं तो हजार रुपया बढ़ा है, अगर मैं परसेंटेज की टर्म्स में देख रहा हूं तो वो 20% बढ़ा है जी। ठीक है, अब एक और एग्जांपल इसी से रिलेटेड और करते हैं। मान लीजिए किसी चीज का जो लास्ट ईयर का प्राइस था, पिछले साल का प्राइस मान लीजिए 5000 था, ये पिछले साल का प्राइस है, और जो करंट है प्रेजेंट यानी कि प्रेजेंट प्राइस उस चीज का 4000 है जी। मतलब जो चीज पिछले साल आपको 5000 में मिल रही थी वही चीज आज की डेट में कितने में मिल रही है दोस्तों? 4000 में। अब हमें निकालना क्या है? percentage change. ठीक है जी, अब ऊपर क्या लेना? डिफरेंस, तो डिफरेंस तो यहां पे भी 1000 का ही है दोस्तों। ठीक है, और लास्ट ईयर वैल्यू कितनी, इनिशियल, इनिशियल यानी कि जो पिछले साल इसके अकॉर्डिंग, तो वो कितनी है दोस्तों? 5000 इंटू 100, तो ये भी 20 आएगा, बट ये जो 20 है दोस्तों वो डिक्रीज में है, क्योंकि यहाँ पे अगर हम इनिश-, फाइनल माइनस इनिशियल करेंगे ये माइनस नेगेटिव आएगी, तो नेगेटिव परसेंटेज है, तो इसका मतलब ये 20% डिक्रीज हुआ। ठीक है, हमें बस ये ध्यान रखना है कि वैल्यू <coughs> इंक्रीज हुई है या डिक्रीज। अगर तो आपका आंसर पॉजिटिव आ रहा है तो इसका मतलब वैल्यू इंक्रीज हुई, और अगर आंसर आपका डिक्रीज में आ रहा है तो इसका मतलब वैल्यू डिक्रीज हुई है जी। आइए और आगे क्वेश्चन ट्राई करते हैं इसी के बेस पे। The rent of house is increased from 7000 to 9100। किसी के घर का जो रेंट है वो 7000 से बढ़ के 9100 हो जाता है। हमें percentage change निकालना दोस्तों इस चीज का। अब देखो 7000 से बढ़ के 9100 हुआ तो डिफरेंस कितना दिख रहा है दोस्तों हमें? 2100 रुपए का, तो 2100 का डिफरेंस अपॉन इनिशियल वैल्यू, मतलब जो पुरानी, पुराना रेंट कितना था 7000, तो बेस कितना बनेगा 7000 इंटू 100। इंक्रीज हो रहा है तो ऑब्वियस है परसेंटेज भी इंक्रीज में ही आएगा। ठीक है जी, तो ये दोस्तों कितना आएगा सॉल्व करके सेवन थ्री जा सेवन टेन, थर्टी परसेंट इंक्रीज होगा। तो रेंट कितना बढ़ गया दोस्तों, 30% रेंट बढ़ चुका है जी उसका। आइए और ट्राई करते हैं। क्या बोलता है, last year Abhijeet salary was 10,000। पिछले साल अभिजीत की सैलरी कितनी थी दोस्तों, 10,000। और सोनू की जो सैलरी थी पिछले साल वो कितनी थी दोस्तों, 8,000। This year Abhijeet salary is 12,000। इस साल अभिजीत की सैलरी 12,000 हो गई, मतलब 10,000 से 12,000 बढ़ गई जी। और सोनू की सैलरी इस साल कितनी हो गई है दोस्तों, 10,000, 8,000 से बढ़ के 10,000 हो गई। ठीक है जी, अब पूछा गया पहला part, what is the percentage increase in Abhijeet salary. Abhijeet की सैलरी में कितना परसेंट इंक्रीज हुआ। अब देखो अभिजीत की सैलरी 10,000 से बढ़ के 12,000 हुई। ठीक है जी, इसका मतलब जो डिफरेंस है वो 2,000 का है।
डिवाइड बाय इनिशियल, जो पुरानी सैलरी थी उसकी पुरानी सैलरी कितनी थी दोस्तों, दस हजार इंटू सौ, तो कितना बना दोस्तों बीस परसेंट। मतलब अभिजीत की सैलरी कितने परसेंट बढ़ गई, बीस परसेंट बढ़ गई जी, ठीक है। अब सेकंड पार्ट क्या पूछ रहा है, what is the percentage increase in Sonu's salary. Sonu की सैलरी में कितना परसेंट इंक्रीज हुआ। अब सोनू की सैलरी अगर कंपेयर करें आठ हजार से बढ़ के दस हजार हुई है, तो डिफरेंस तो यहां पे भी दो हजार का ही दिख रहा है जी हमें। अपॉन पिछले साल कितनी थी इनिशियल, पहले कितनी थी आठ हजार इंटू सौ, तो ये दोस्तों कितना बनेगा हमारे पास वन बाय फोर, ठीक है जी। तो वन बाय फोर यानी कि कितना होता है हमारे लिए ट्वेंटी फाइव परसेंट, ठीक है जी, पच्चीस परसेंट, ठीक है। अब अगर आप दोनों को कंपेयर करोगे वैल्यूज में हम देखते हैं तो दोनों की सैलरी दो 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 हजार ही बढ़ी है, ठीक है जी, वैल्यू टर्म्स में देखते हैं। बट परसेंटेज टर्म्स में अगर हम देखते हैं तो इसको बीस परसेंट का फायदा हुआ है और सोनू को पच्चीस परसेंट का फायदा हुआ। तो इस, इसका मतलब सोनू को ज्यादा फायदा मिला एज कंपेयर टू अभिजीत, तो ये परसेंटेज चेंज हुआ। अब तीसरा केस क्या पूछ रहा दोस्तों, percentage change increase in Sonu's salary is how much percent greater than the percentage increase in Abhijit's salary. कहते सोनू की सैलरी में जितना परसेंट इंक्रीज हुआ वो कितने परसेंट ज्यादा है जितना percentage change अभिजीत की सैलरी में हुआ, ठीक है। अब सोनू की सैलरी में कितना percentage change है दोस्तों, पच्चीस परसेंट, और अभिजीत की सैलरी में कितना percentage change है दोस्तों, बीस परसेंट। अब वो ये पूछ रहा है कि ये जो पच्चीस परसेंट वैल्यू है is how much percent greater than. अब ये ध्यान रखना दोस्तों, यहां पे दो गलती होती है स्टूडेंट से अक्सर, वो कई बार क्या करते हैं वो डायरेक्टली डिफरेंस निकाल देते हैं जी, पच्चीस और बीस का डिफरेंस कितना बन रहा है पांच, तो वो ऑप्शन देखते हैं पांच परसेंट पड़ा वो पांच को आंसर टिक कर देते हैं, बट ये गलत है जी, इसका आंसर पांच परसेंट नहीं है, ठीक है। लैंग्वेज हमें क्या ध्यान रखनी है एग्जाम के अंदर, how much percent greater और लेस देन, जहां पे भी लिखा होगा how much percent greater than या how much percent less than, वहां पे हमेशा हमने percentage change का फॉर्मूला लगाना है। तो अब दोनों वैल्यूज के बीच में कंपैरिजन कर रहा है जी वो पच्चीस और बीस, तो दोनों का डिफरेंस लेंगे, पच्चीस और बीस का डिफरेंस कितना बनता है पांच, अपॉन इनिशियल। अब इस केस में इनिशियल वैल्यू किससे किसको मानेंगे, How much percent greater than percentage increase in Abhijeet. तो अभिजीत के कंपैरिजन में पूछ रहा है जी वो कितना ज्यादा है, तो अभिजीत का वैल्यू कितनी आई थी 20, तो नीचे कितनी वैल्यू आएगी दोस्तों 20 इंटू सौ, तो ये कितना बन जाएगा एक बटा चार यानी कि 25%। ठीक है जी, तो इसका थर्ड पार्ट का आंसर भी दोस्तों कितना होगा 25%। एक चीज याद रखिए कि how much percent greater than या how much percent less than अगर लिखा हुआ है तो वहां पे हम क्या कैलकुलेट करेंगे, percentage change का फॉर्मूला लगा के कैलकुलेट करेंगे जी। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारा। Price of a product is increased by 20% due to which the sale decreased by 10%. किसी चीज का प्राइस कहते हैं 20% बढ़ गया जी, जिसके कारण सेल कितने परसेंट कम हो गई 10%। हमें बताना क्या है, नेट इफेक्ट ऑन रेवेन्यू, उसका रेवेन्यू कितना चेंज आएगा। ठीक है जी, अब कोई हमें चीज गिवन नहीं है तो मान के चलेंगे, एज्यूम करके चलेंगे। मान लीजिए उस चीज का प्राइस था जी 100 रुपए और वो दिन में मान लीजिए 100 चीजें बेच देता है जी, 100 रुपए की एक चीज और 100 चीजें वो बेच देता है सेल। इसका मतलब उसका रेवेन्यू कितना हो गया दोस्तों, उसका रेवेन्यू हो गया 10,000 रुपए। 100 रुपए की एक चीज है, 100 चीजें वो बेचेगा तो 10,000 उसकी कमाई हुई। ठीक है, अब हुआ क्या कि ये जो 100 रुपए वाली चीज थी ये महंगी हो गई जी, कितने परसेंट महंगी हो गई 20%। तो ये चीज कितने की हो जाएगी अब 120 रुपए की हो जाएगी। और सेल जिसके कारण उसकी कम होगी, जो पहले वो 100 चीजें बेच रहा था अब वो 10% कम होकर 90 चीजें ही बेच पा रहा है जी। तो अब उसका दोस्तों रेवेन्यू कितना हो जाएगा 120 इंटू नब्बे यानी कि 10,800 रुपए। तो मतलब जो रेवेन्यू उसको पहले 10,000 हो रहा था, अब चेंज होने के बाद वो कितना हो रहा है 10,800। अब हमें यही पूछा गया कि उसको कितना चेंज हुआ उसके रेवेन्यू में, तो हमें percentage change निकालना है दोस्तों, और percentage change का फॉर्मूला हम लगाएंगे। दोनों वैल्यूज का डिफरेंस, डिफरेंस कितना दिख रहा है हमें 800 रुपए अपॉन इनिशियल पुराना रेवेन्यू, पुराना रेवेन्यू कितना दोस्तों 10,000 का और इंटू 100, ये बनेगा 8%। अब दो इंक्रीज हुआ रेवेन्यू बढ़ रहा है जी तो पॉजिटिव ही होगा, तो 8% इंक्रीज हमारा आंसर होगा इस क्वेश्चन का। इस क्वेश्चन को दोस्तों अगले कॉन्सेप्ट से जब मैं कराऊंगा तो इसका हम ट्रिक करेंगे एक सक्सेसिव चेंज वाली, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाली है, तो उसको जरूर देखिएगा। ठीक है जी, तो ये कॉन्सेप्ट था ये अगर हमें इसे percentage change के साथ करना है जी क्वेश्चन को।
हाँ जी दोस्तों, तो ये था आज का हमारा लेक्चर, हमारा कॉन्सेप्ट चेंज इन परसेंटेज, या जिसे हम बोलते हैं इंक्रीज और डिक्रीज इन परसेंटेज। होपफुली अब आपको ये पूरी तरह से समझ में आ चुका होगा कॉन्सेप्ट। क्या फॉर्मूला है इसका, फॉर्मूला मैंने आपको बताया, final minus initial upon initial into hundred, ठीक है जी। तो बहुत इंपॉर्टेंट, बट बहुत छोटा सा कॉन्सेप्ट है, पर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा जगह पे ये यूज होने वाला है। तो आप इस वीडियो को ध्यान से देखें और इसके रिगार्डिंग जो भी आपके पास क्वेश्चन है उसकी प्रैक्टिस जरूर कीजिए ताकि कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी अच्छे से आ सके। मैंने आपको वीडियो के अंदर भी बताया कि अगली वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है आपके लिए, जिसमें हम सक्सेसिव चेंज मल्टीप्लाइंग फैक्टर के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे, तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होगी, तो उस वीडियो को काइंडली मिस ना करें। अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लग रहा है, वीडियोस अच्छी लग रही हैं, तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि और जो वीडियोस आएंगी वो मिस ना हो दोस्तों आपकी। मिलूंगा दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया।